सो हेलो डियर स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे गॉस की थ्योरम की एप्लीकेशंस। तो आज हम लोग पता करने वाले हैं किसी भी इनफाइनाइटली लॉन्ग चार्ज शीट की वजह से Electric Field कितना होता है। तो उसके लिए सबसे पहले आपने समझना पड़ेगा कि इनफाइनाइटली लॉन्ग सीट क्या होती है। जैसे ये है एक प्लेन सीट, ठीक है। इस प्लेन सीट को अगर मैं ऊपर को बढ़ा दूं, बढ़ा दूं, बढ़ा दूं, बढ़ा दूं, इसकी कोई लिमिट ना हो, नीचे को बढ़ा दूं, बढ़ा दूं, बढ़ा दूं, इसकी कोई हद ना हो, इस सीट को इधर को बढ़ा दूं, बढ़ा दूं, इसकी कोई हद ना हो, मतलब बहुत ही ज़्यादा तक दूर तक बढ़ा दिया और इसको बढ़ा दूं तो ये क्या बन जाएगी, एक इनफाइनाइट सीट बन जाएगी और इतनी बड़ी हो जाएगी कि अब मैं आप लोगों को दिखाई भी ना दूं, ठीक है। तो इसी इनफाइनाइट सीट को मैंने, ठीक है, इस तरीके से रखा है बोर्ड में, समझ रहे हो मैं आ रहा है, ऐसे करके इस इनफाइनाइट सीट को रखा है। और इस इनफाइनाइट सीट को मान लो मैंने जो चार्ज दिया वो प्लस क्यू चार्ज दिया, तो इस इनफाइनाइट सीट को मैंने दिया प्लस क्यू चार्ज, और जैसे ही मैं इस इनफाइनाइट सीट को प्लस क्यू चार्ज देता हूं तो प्लस चार्ज पूरी सीट में यूनिफॉर्मली क्या हो जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। समझ में आया ना। तो ये बन गई है Infinitely Charged sheet. तो इसको मैंने माने ये समझो प्लस चार्ज दिया, तो प्लस चार्ज देने से चार्ज इसमें पूरा यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, तो यहाँ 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 सब जगह प्लस आ जाएगा। अब आप लोगों को पता है कि जो प्लस है, प्लस से Electric Field कहाँ को जाता है, बाहर को। तो इस प्लस से Electric Field यहाँ को जाएगा और यहाँ को जाएगा। तो इस सीट को मैं ऐसे रख रहा हूँ, ठीक है। तो ये infinitely charge, positively charge sheet है, तो इससे Electric Field कहाँ को जाएगा, देखो प्लस से इधर को जाएगा और इधर को जाएगा, ऊपर को नहीं जाएगा क्योंकि ऊपर को पता नहीं कहाँ खत्म हो रही है, हमें नहीं पता, ठीक है। इस सीट ने दो पार्टीशन करे, एक इधर और एक इधर, ठीक है ना। तो इससे मेरे को पता करना है Electric Field, कहीं पर को भी पता करना है इस इनफाइनाइट सीट से, या तो यहाँ पता कर सकते हैं या यहाँ पता कर सकते हैं, दो ही जगह रह सकते हैं हाँ बच्चों, क्योंकि इनफाइनाइट सीट है, ठीक है। तो मान लो इस इनफाइनाइट पॉजिटिवली चार्ज सीट से आर डिस्टेंस दूर यहां कहीं पर को आपने Electric Field पता करना है, ठीक है। आज बैकग्राउंड में थोड़ा आवाज़ें आ रही होगी, भजन वजन कीर्तन चल रहा है शायद बगल में, तो थोड़ा देख लेना। तो इनफाइनाइटली चार्ज सीट से आर डिस्टेंस दूर आपने Electric Field पता करना है यहाँ पर को ये, ठीक है ना। तो इस पॉइंट को कुछ कह देते हैं, चलो पी पॉइंट पर पता करना है Electric Field. तो इस पी पॉइंट से जाने वाली एक इमेजिनरी गॉसियन सरफेस ले लेते हैं, कोई भी एक इमेजिनरी सरफेस बना लो। तो यहाँ पर को अगर आपने Electric Field पता करना है तो इस पी पॉइंट से जाने वाली एक इमेजिनरी गॉसियन सरफेस ले ली मैंने, और मान लो आज ये इमेजिनरी गॉसियन सरफेस सिलेंडर ले लिया मैंने, क्या ले लिया, सिलेंडर ले लिया, चलेगा। तो इस पी पॉइंट से एक इमेजिनरी सिलेंडर जा रहा है जो इस प्लेट के बीचों बीच से होते हुए होते हुए होते हुए इधर को क्रॉस करके जा रहा है, इमेजिनरी है। सीट से मान लो यहाँ से एक सिलेंडर आ रहा है, मानना है दिमाग में, एक्चुअल में तो नहीं आ रहा है ना, इसको पार करते हुए ऐसे जा रहा है, ठीक है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। मैं Electric Field पता करना है मुझे आर डिस्टेंस दूर पी पे, वो मैंने ध्यान में रखा है। तो आप लोगों को पता है कि किसी भी सिलेंड्रिकल सरफेस में तीन फेसेस होते हैं, पहला ये, पहला ये सर्कुलर पार्ट होता है, दूसरा ये सर्कुलर पार्ट होता है, तीसरा होता है कर्व सरफेस एरिया। तो किसी भी सिलेंडर में तीन सरफेसेस होती हैं, ठीक है, एक पहला सर्कुलर पार्ट, दूसरा सर्कुलर पार्ट, तीसरा कर्व सरफेस एरिया। समझ में आया ना, कोई दिक्कत तो नहीं है यहां तक, ठीक है।
अब मेरे को पी पॉइंट पे Electric Field पता करना है, तो सबसे पहले मैं देखता हूं, ध्यान सुनना, फॉर क्लोज्ड सरफेस, हम लोग जानते हैं closed Gaussian surface, for closed Gaussian surface, closed Gaussian surface मतलब कि सिलेंडर के लिए देख रहा हूं, जो टोटल फ्लक्स होगा ना इस सिलेंडर से जाने वाला टोटल फ्लक्स कितना होगा अगर मैं आपसे पूछूं तो आप बोलोगे सीधी सी बात है, सिलेंडर में तीन हिस्से हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, तो टोटल फ्लक्स होगा फर्स्ट सरफेस का फ्लक्स प्लस सेकेंड सरफेस का फ्लक्स प्लस थर्ड सरफेस का फ्लक्स। तो इस सिलेंडर से जाने वाला जो टोटल फ्लक्स होगा इतना होगा, कोई दिक्कत तो नहीं है। फ्लक्स मतलब समझते हो, किसी भी सरफेस से परपेंडिकुलर जाने वाली इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का नंबर, उसी को फ्लक्स कहा जाता है। अब इनफाइनाइटली चार्ज शीट है तो प्लस से इलेक्ट्रिक फील्ड या तो यहाँ को जाएगा या फिर यहाँ को जाएगा, ध्यान रखना, ठीक है ना। अब फाई वन मतलब है इस सरफेस से जाने वाला इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का नंबर, फाई टू मतलब इस सर्कुलर पार्ट से जाने वाला इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का नंबर, फाई थ्री मतलब ये जो तीसरी कर्व सरफेस है इससे जाने वाला इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का नंबर। और तीन सरफेसेस हैं तो इस सरफेस का, पहली सरफेस का छोटा सा हिस्सा ले लिया मैंने, ये पिंक कलर से दिखाया है, तो छोटे से हिस्से का एरिया वेक्टर हमेशा याद रखना उस सरफेस से परपेंडिकुलर आउटवर्ड होता है, तो इसका एरिया वेक्टर डी एस वन ऐसे बाहर को जाएगा। दूसरी सरफेस ये है तो इसका छोटे से हिस्से का एरिया वेक्टर डी एस टू ले लिया, इससे बाहर को जाएगा। तीसरी ऐसी है कर्व सरफेस, तो इसका एरिया वेक्टर डी एस थ्री ले लिया, इससे परपेंडिकुलर बाहर को जाएगा। कोई दिक्कत तो नहीं है, टोटल फ्लक्स इतना होगा। अब इसके आगे सुनना, हाँ, अब हम लोग जानते हैं सिंस इलेक्ट्रिक फ्लक्स को इंटीग्रल फॉर्म पे कैसे लिखते हैं, फाई इक्वल टू होता है इंटीग्रेशन ऑफ, अगर आपको याद होगा तो, E vector dot D S vector. किसी भी सरफेस के लिए इलेक्ट्रिक फ्लक्स का फॉर्मूला होता है phi equal to E vector dot D S vector, ठीक है ना। तो यहाँ से आप इक्वेशन वन आपकी कैसी बन जाएगी फिर देखना, इक्वेशन वन बिकम्स, आराम से देखना, हाँ, तो phi equal to phi one की जगह क्या रखूंगा, पहली सरफेस की बात कर रहा हूं, तो आ जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ ई वेक्टर, इस सरफेस से इलेक्ट्रिक फील्ड ई जा रहा है डॉट, लेकिन सरफेस का एरिया वेक्टर है पहली सरफेस के लिए डी एस वन, ठीक है ना, तो डी एस वन वेक्टर ले लिया, प्लस फाई टू के लिए क्या होगा, integration of, integration of phi two मतलब second surface, electric field E जा रहा है, एरिया वेक्टर डी एस टू है, तो कितना आएगा E vector dot D S two vector plus third surface के लिए कितना होगा, देखो इलेक्ट्रिक फील्ड तीसरी सरफेस कर्व सरफेस ये है, ऐसे जा रहा है लेकिन एरिया वेक्टर ऊपर को है, तो ई वेक्टर डॉट तीसरी सरफेस है तो डी एस थ्री वेक्टर, ठीक है। अब आप लोगों को पता ही है कि A vector dot बी वेक्टर इक्वल टू कितना होता है बताओ, ए बी कॉस थीटा। दो वेक्टरों का डॉट प्रोडक्ट मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, इसलिए मैं कहता हूँ कि सारी चीज़ें सीक्वेंस में देखा करो, जल्दी समझ में आएगी, ठीक है। A dot B equal to A B cos theta होता है, तो बस अप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा phi equal to integration of E dot D S one है, तो ये आ जाएगा E D S one cos of theta. Theta मतलब इन दोनों का, ई और डी एस वन का एंगल, ठीक है। इंटीग्रेशन ऑफ ये आ जाएगा E D S two cos of theta, E और डी एस टू का एंगल। ऐसे ही integration of E D S three में ई डी एस थ्री दोनों के बीच का एंगल कॉस ऑफ थीटा। अब सुनो जरा, देखिए ई वेक्टर और डी एस वन वेक्टर दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं, एक दूसरे के पैरेलल हैं। तो यहाँ पर को थीटा कितना होगा बताओ, थीटा यहाँ पर होगा इस केस में जीरो डिग्री। कितना होगा, जीरो डिग्री, क्योंकि ई और D S one same direction में है। ऐसे ही यहाँ पर देखो ई इधर को जा रहा है, डी एस टू यहाँ को जा रहा है, दोनों एक दूसरे के पैरेलल है, तो इसका मतलब ई और डी एस टू भी एक दूसरे के पैरेलल है, तो इनके बीच का एंगल भी जीरो डिग्री बनेगा। तीसरा, अब देखो डी एस थ्री ना ऊपर को जा रहा है और इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे जा रहा है, तो देखो इलेक्ट्रिक फील्ड और डी एस थ्री एक दूसरे से परपेंडिकुलर है, तो यहाँ पर को जो इनका एंगल आएगा वो कितना आएगा, 90 डिग्री आएगा, ठीक है। तो रख देते हैं फिर, तो फाई इक्वल टू कितना आ जाएगा, देख integration of E D S one cos zero degree plus integration of E D S two cos zero degree plus integration of E D S three, अगर ना दिखे तो कॉस 90 डिग्री लिख रहा हूँ बच्चों में, हाँ। अब देखो कॉस जीरो का वैल्यू होता है वन, कॉस जीरो का वैल्यू होता है वन, और कॉस 90 का वैल्यू कितना होता है भैया, जीरो। तो वन से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आ जाएगा phi equal to integration of E D S one, ठीक है, वन इंटू इतना करोगे, वन इंटू इतना करोगे तो integration of E D S two, और जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो ये पूरा टर्म जीरो, तो टोटल फ्लक्स इतना आ गया, ठीक है। अब देखो जीरो तो हट जाएगा, ई यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है ना, तो उसको अगर आप चाहो तो ई को बाहर ले सकते हो, कांस्टेंट चीज़ है। तो यहाँ से आ जाएगा फाई इक्वल टू, देखना जरा, हाँ, इंटीग्रेशन ऑफ ई बाहर आ जाएगा तो D S one plus E दूसरे वाले से भी बाहर आएगा तो integration of D S two, ठीक है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। आर डिस्टेंस दूर पता करना है, यहाँ से भी यहाँ तक की डिस्टेंस आर होगी, यूनिफॉर्म सिलेंडर लिया है। अब हम लोग जानते हैं बच्चों इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स कितना होता है, एक्स होता है, ठीक है। तो यहाँ से फाई इक्वल टू कितना आ जाएगा, E integration of D S one कितना हो जाएगा, S one plus E integration of D S two कितना हो जाएगा, एस टू। तो दोनों में से भी ई कॉमन आ जा रहा है, तो फाई इक्वल टू कितना आ जाएगा, ई अंदर आ जाएगा आपका एस वन प्लस कितना आ जाएगा, एस टू, ठीक है। इधर वाला हिस्सा मिटा देता हूँ, अगर कहीं पे डाउट हो तो आप ना कमेंट कर सकते हैं। हाँ, अब क्या कर सकते हैं देखो बच्चों, सिलेंडर ना मैंने यूनिफॉर्म लिया है, यूनिफॉर्म सिलेंडर लिया है, मतलब आपको एक बार बताऊं, डी एस वन छोटा सा हिस्सा है, अगर ये पूरा हिस्सा लूंगा तो ये पूरे हिस्से का एरिया कितना हो जाएगा, एस वन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, एस वन। ऐसे अगर मैं ये पूरा हिस्सा ले लूं तो ये पूरे हिस्से का एरिया कितना हो जाएगा भैया, ये पूरे हिस्से का एरिया हो जाएगा एस टू। अब यूनिफॉर्म सिलेंडर है ना, तो यूनिफॉर्म सिलेंडर के लिए क्या होगा बताओ, फ्रॉम फिगर यूनिफॉर्म सिलेंडर है तो ऑब्वियस है जो हमारा एस वन है और एस टू है बराबर होंगे, तो इसको ए के बराबर ले लेता हूँ। किसके बराबर ले लेता हूँ, ए के, ठीक है ना। तो इसको इक्वेशन नंबर कुछ बोल दो, चलो सेकंड कह देते हैं। तो यहाँ से आपकी इक्वेशन सेकंड बिकम्स कैसी बनेगी फिर देखो, तो इक्वेशन सेकंड आपकी बन जाएगी phi equal to E S one की जगह ए, क्योंकि सर्कुलर पार्ट है दोनों बराबर ही होंगे, प्लस एस टू की जगह ए, ए प्लस ए कितना हो जाएगा टू ए, तो फाई इक्वल टू कितना हो जाएगा ई इंटू टू ए। कोई दिक्कत तो नहीं है ना। खैर मुझे तो Electric Field ई पता करना है ना, तो उसमें जाते हैं। देखो गॉस की एप्लीकेशन तो ऑब्वियस है, गॉस थ्योरम तो यूज करनी ही पड़ेगी, है ना। तो लिखता हूँ अकॉर्डिंग टू गॉस थ्योरम। ये टॉपिक ना बड़े एंटरटेनमेंट के साथ पढ़ाया जा सकता है, बट आप लोगों के एग्जाम होने वाला है बहुत जल्दी, इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ जल्दी से जल्दी बिना टाइम वेस्ट करे आप लोगों को बताऊँ। तो फाई इक्वल टू हम लोग जानते हैं गॉस थ्योरम क्यू अपॉन किसके बराबर होती है, एप्सिलॉन नॉट, इक्वेशन नंबर फोर, ठीक है। दोनों को कंपेयर कर लेते हैं। देखो आने वाले टाइम में ना अपने छोटे भाई बहनों से भी ये चैनल subscribe करवा लेना, क्योंकि जब वो बड़ी क्लास में जाएंगे इलेवन ट्वेल्थ में तो फिर एक नए तरीके से हम लोग इसको स्टार्ट करने वाले हैं। खैर आप लोगों का रिवीजन हो जाएगा, देखें जितना हो पाता है, ठीक है। फाई इक्वल टू इतना भी है, फाई इक्वल टू इतना भी है, कंपेयर कर लेते हैं फिर equation third and equation number fourth को। तो Q upon epsilon naught equal to कितना हो जाएगा, देख देखना ई इंटू टू ए है और ये है, तो ये दोनों बराबर हो जाएंगे, तो Q upon epsilon naught equal to कितना आ जाएगा, ई इंटू टू ए। ये टू ए यहाँ भेज दे, तो ई पता करना था ना, तो ई इक्वल टू कितना आ जाएगा, Q upon epsilon naught into two A. तो किसी भी इनफाइनाइटली लॉन्ग चार्ज शीट से, ठीक है, आर डिस्टेंस दूर electric field Q upon epsilon naught into two A के बराबर है। इसको थोड़ा सा अच्छे से लिखते हैं अब, हाँ थोड़ा सा अच्छे से लिखने का मतलब देखो कैसे लिख रहा हूँ मैं। तो ये आ जाएगा, देखना जरा ध्यान से, E इक्वल टू तो ये आ जाएगा E equal to one upon two epsilon naught Q upon A लिखा है। अब आप बोलोगे ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि मैंने आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताई है, ठीक है। शॉर्ट्स अगर आप लोग देख रहे हैं तो आप लोगों को पता चल गया होगा, बहुत जल्दी रिवीजन करा रहा हूँ शॉर्ट्स में मैं। सरफेस चार्ज डेंसिटी, एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताई है मैंने, सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होती है बताओ। किसी भी सरफेस को अगर आपने क्यू चार्ज दिया है, उसका एरिया कितना है, अगर ए है उस सरफेस का, तो उसकी surface charge density sigma equal to होता है चार्ज पर यूनिट एरिया, ठीक है। तो इस क्यू अपॉन ए की जगह आप चाहो तो सिग्मा रख सकते हो, तो यहाँ पे रख देते हैं इस क्यू अपॉन ए की जगह हम सिग्मा, ठीक है। तो अब कितना आ जाएगा फिर देखो, तो यहाँ से आ जाएगा फिर E equal to one upon two epsilon naught और क्यू अपॉन ए की जगह सिग्मा। तो electric field due to infinitely long charge sheet E equal to sigma upon two epsilon naught होता है। तो कभी-कभी एग्जाम में कैसे पूछता है पता है, बहुत चालाक है एग्जामिनर, बहुत ज़्यादा चालाक है। तो वो क्या कहता है पता है, बताओ इनफाइनाइटली लॉन्ग चार्ज शीट से अगर आर डिस्टेंस दूर इलेक्ट्रिक फील्ड पता कर रहे हो तो वो डिस्टेंस से इंडिपेंडेंट रहता है। देखो आर आया क्या यहाँ पे, इसका मतलब इस इनफाइनाइटली चार्ज शीट से चाहे यहाँ पता करो, चाहे यहाँ, चाहे यहाँ, कहीं भी पता करो, इलेक्ट्रिक फील्ड सेम आएगा, जिसकी value sigma upon two epsilon naught के इक्वल होती है। समझ में आ गया ना? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने आप लोगों को बताया, आई होप कि आप लोगों को समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट गॉस की एप्लीकेशन में, तब तक पढ़ाई करते रहो।